मोदी तो बिल्कुल पसंद नहीं है क्यों पसंद नहीं एक मिटू जाई है आप आप जैसे समझेंगे हम आपको वैसे समझाएंगे सिंपल बात है आप जीस तरह से समझेंगे हम आपको उस तरह से समझाएंगे जो जिस बास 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 और और योगी जी दोनों चीज जा और सस्त्र ने कहा था मिट्टी में मिला देंगे माफ्याओं को सीधा गार देना चाहिए पता नचले बॉड़ी कहां गई अरे बेलकुल होना चाहिए जो गलती करेगा में जाके पत्फर मार के मंदिर तोड़ूंगा तो मेरा घर तूटना चाहिए क्या नाम हो गया आपको यह बताईए आपको कौन सा नेता मुझे मोधी तो बिल्कुल पसंद नहीं क्यों पसंद निया एक मिट्टू जाई है आपको कैसे लगता है कि नफरत क्यूंकि वह कौमनल के सारा उनका जो भी जंडर सब कौमनल पे रहता है वह जिस तरह से जगड़ा लगाते मुसलमान औ सब्सक्राइब लेकर अभी तक हर जगा हम अपने स्कूल और कॉलेजिस में देख चुके किस तरह हिंदू और मुसलिम स्टूडेंट में बहुत इतिफाक हो चुगा बुल्डोजर भी बात हो रही है बुल्डोजर चल रहा है जगह जगह तो क्या वो भी सिर्फ मुसलमानो पर चल रहा है नहीं यह सारा जो पॉलिटीशन होता है वो तो बैटकर अपने आफिस में रहता है वो लोग थोड़ा थोड़ा भड़काते जिस तरीके से हिंदू मुसलिम सब में आपस में जगड़े होते तो और यहीं बुल्डोजर वीसी वजह से चलता है आप बताईए कि योगी जी सिर्फ मुसल्मानों के खिलाब बुल्डोजर चलाते हैं यह गलत है क्या मुन्ना बज़रेंगी मुसल्मान थे ठाकुर थे जो अनपुर कहने वाले शही है ने और यह कौन पंडित थे विकास दूबे वो क्या मुसल्मान थे तब यहां धिंदू मुसलिम कौन कानून नहीं है और हम पकड़ मार दे कानून हो गया इसका क्या मतुत ओजो कर रहे हैं योगी जी सही कर रहे हैं वह प्रदेश में डर होगा माफियाओ को जो अवैद मिर्मान कर रहे है थोड़ा बहुत या नहीं अब हमसे बात करिए उन्हां क्या है यूपी कंदर भाई स अब जा रहे हैं सिधा मार के इसे फेक देते नालाम नदीम कहीं पता नहीं चलता इस समय बहुत सांती है वहां पहले सांती नहीं अरे पहले रोड चले कोई मार देदो प्राका साले मोटर साइकल देदो गाड़ी देदो अगर हमारी दुकान है लाओ भाईया है पासजार योगी जी के आने के बाद ये सब नहीं हो रहा है अग्दम सांती बहुत सांती कहिए तो असी का 90 परसंट सांती है छिनाइतिक बंद है उसूली बंद है नहीं डॉक्टरों से 50 लाग दे दो 20 लाग दे दो पहुंचा दो यह सब होता था योगी जी से पहले पहले वो सब होता था यह तिसलिया मुन्दा बजरंगी मारे गए क्या उसमें हिंदू मुसलिम कौन से बात अतीक अहमत को अभी डर है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचते हैं वो गौहार लगाते हैं कई गाड़ी ना पलट जाए यह कुझे गलती कर रहे हैं गाली को पलट वा रहे हैं मरवात है जैसे मुन्दा बजरंगी मरवाए कहानी खत कि जो गलती करेगा जाकर पथर मारके मंदीर तोडूंगा तो रहा घर Mutना चाहिए क्योंकि यह मेरे पेसे से ठीक अग्यार है यह कानून में नहीं है इसेंदमें तो आए यह कौछ मेंкие मारे ने चाहिए कोई गल्ट निकाम करा और गाड़ी पल्टना चाहिए हाँ जो गुंडागर्दी करेंगा उस और गार्डना चाहिए बी YoB पी में हुगंडागकर करेका गाड़ी पूरे एकदम जला के खाग में लागा चाहिए जाए जाए लिए यूपी में इतना बड़ा गुंडा है ना काड़ी पलते जब बोलना इसी बात का वो सुप्रीम कोट पहुंच यूपी माई नी रहा बाबा के बास यूपी यह दो पागेसान चाहिए लोक तर खत्रे में हैं वो खुद खत्रे में हैं कि उनके नाम पे केस फाइल निकल गया तो उनका गाड़ी भी पल्टेगा ठीक है ना तो सबका बुल्डोजर की कारवाई सही हो रही है पहले पत्तर पाहें किने से डरते इन दे बंदी अब पत्तर बैको अगले दिन बुल्डोजर फिर गड़ प सबसे बड़िया समधान है दुनिया बढ़िया बनेगा निर्दोसों का भी घर तोड़ देते हैं बदमास को हाँ पूरे देश में चालू पूरा देश में एक बात बोलना चाहूंगा आप सुपोच कीजिए आपको साप काट निकले आए तो आप क्या करेंगे अपना बचाओ करेंगे साप को मारेंगे यही करते हैं तो आप सोचिए जो गुंडे हैं वो क्या कर रहे हैं वही तो कर रहे हैं हमारा ही तो नुकसान कर रहे हैं तो उन्हें कैसे छोड़ देना चाहिए उन्हें तो मारना ही चाहिए उन्हें सबक सिखाना ही कानून सबक सिखाएगा योगी जी कौन होते हैं सबक सि उपना समझत आंवे सब्सक्राइन करें जो इतना मैणत कर हैं कि इसलिए इतना सब्सक्राइब है क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो आताताई हैं उनको प्रोटेक्शन दे रहे हैं किसी न किसी रूप में हमें उनको उनका प्रोटेक्शन को खतम करना पड़ेगा उनका वेल्यू को गिराना पड़ेगा जब तक हम उनका वेल्यू नहीं गिराएंगे तब तक हम आगे आप जैसे समझेंगे हम आपको वैसे समझाएंगे सिंपल बात है आप जिस तरह से समझेंगे हम आपको उस तरह से समझाएंगे जो जिस बास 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 और और योगी जी दोनों चीज़ जानते हैं सास्त्र और सस्त्र और यह सत्य है कि बिना सिर्फ सास्त्र से काम नहीं आपको सस्त्र भी हाथ में रखके चलना पड़ेगा हमारे जो देवी देवता हैं उनके हाथ में सस्त्र भी और सास्त्र भी है सास्त्र आपको ज्यान देता है कि कैसे अपने जीवन को जीना और सस्त्र अपने डिफेंस के लिए अगर हमें उस जीवन को जीने में अगर कोई भी अगर परिशानी आए तो उस जगा पे हम सस्त्र का यूज कर सकते हैं वो नीती नहीं है कि आप बस सास्त्र को फॉलो करते रही है आपको मार रहा है आप गाल दूसरा गाल भी वढ़ा दीजे वो सिस्टम नहीं है आपको आप नहीं समझ रहे हैं तो आपको समझाने के लिए जो भी तरीका मुझे यूज करना पड़ेगा वो में करूंगा लगता है उत्ता प्रदेश में शास्त्र और सस्त्र दोनों का उप्योग हो रहा है और योगी जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और यह मुझे लगता है अभ क Laden कर रहे है तो कानून तो को आडमी आजमी का नुक्सान तो नहीं कर रहे है जो हमा जो गलत काम किये हैं उनली को सजा दे रहे हैं उनको सजा देने का तरीका बदल दी है बस यह अंतर है सबसे जादा जो प्रोपर्टी करने का तरीका है यह सबसे बेश्ट तरीका है मुझे लगता है उनका इतना दिन का वे एक बार में मिट्टी में मिला दो कांभा होगा माफिय के अंदर होगा डर क्यों नहीं होगा ऐसा से अभी आप देख लिए बहुत सारा तादात घटवी गया और डर है भी धीरे-धीरे लोगों के अंदर जाग रुकता भी आ रही है तो ये तो ये तरीका काम जरूर करेगा मुझे लगता हमें